आज हम आपकी मुलाकात एक खास महमान से कराने जा रहे हैं ये खास इसलिए है क्योंकि ये हमारे चतीजगर के गौरव हैं और हाल ही मेराश्टपती रामनात कोविट जी ने इन्हें पदमिश्री से समानित किया है जी हां आपने सही पहचाना पदमिश्री डॉक्टर रादे शुब कामना है आपने हमारे प्रदेश का नाम गोरानवीत किया है तो सबसे पहले मैं आप से यही पूछना चाहूंगी कि यह जो आपकी यात्रा है पदमिश्री तक पहुशने के जो यात्रा है वो कैसी रही आपने कैसे शुर्वात की और किन-किन पड़ावों को आपने रहे वागों कि शुरुवाती दर में बहुंशतारी कठनादी उकर सामना करना पड़ता है सब्सक्रावि में इसमें सामना करना पड़ा, शुरुवाती दवर में तो हम लोग पास जब सुरु सुरु में जब पन थी, हमारे बड़े बुजुर्गों का जब देख के हम लोगों सिखा, और हमारे पिता जी चाचा लोग और गाओ के और बुजुर्गों के एक टीम था, राम धुनिका और चाचा लोग सब कर रहे तो क्यों ना हम लोग एक छोटे से मंडली लेड़के छोड़े-छोड़े मिलके करें, उसमेलाग भाव आड़ से नव वर्शके हम लोग उमर हमारे रहा हो, और उस दावरान से लेके अब तक फिर सबके में मिटिंग बैट करके फिर एक ने मंडली के त्यार किया, सतराम पंति दल, गराम खोला, तासिल पाटन जिला दुरुग के नाम से, और फिर उसके बाद में उसमें गनेश चतुर्थी का समय था, गनेश के स्थापना करके और पुजापाट सुभा साम करते थे, उससी वीच में हम लोग थोड़े एक आदो दिन प्र साहु समास का एक बस्ति आये, वहाँ एक टीचर में हमको अमन्तित किया कि बारले जी आपको टीम लेके यहां आये, और अपने पंथी गीत और नित्य के माध्धम से हम लोग को सराभोर कीजे, और बाबा के उदेश और उसके संदेश को, बाबा के संदेश उदेश सबसे पहले अनन्च उदेश कनेश चतुरते के दिन में ग्राव बोदेल में हमारा पहला कारिकम हुआ, फिर इसके बाद दो-तिर मिने बाद फिर दिसंबर लग गया, फिर दिसंबर में 18 दिसंबर से लेके 31 दिसंबर तर कारिकम चलता रहा. मतलब हम यह बोल सकते हैं, आपकी पहली प्रस्तुती जो थी, वो किस उम्र में हुई थी? मतलब आप 9-10 साल के जब रहे, मतलब तभी से आपने इसके शुर्बात कर दिसंबर के आज पास था, पहला मंच हमारा 10 साल अग्भग उमर था. वाले जी, हम यह जानना चाहरे थी, कि अभी का जो पंतिन रत्य है, और जो पुराना पंतिन रत्य था, क्या उसके अभिनए में या प्रस्तुती करण में कहीं कुछ फेर बदल देखते हैं? फेर बदल बहुत सारे हो रहा है, अभी के हमारे युवास साथी जो है, अभी के जो बच्चे जो हैं, चुकि पहले पंति में जान, जुंका और मांदर का विसेश करके प्रयोग होता है, और हम लोग निकलते हैं, गोलाकार ग्रूप में, शुरू से में कई लोग में बदन करते हैं, उसमें कंठी जने और मस्तक में तिलक अपने चंदल लगा करके विस भूस्ता के शाथ निकलते हैं, चुकि परंपरिक जो पंति नित्त है, परंपरा जो है मारे पुरोजो की धरुहर है, उसमें भी कुछ बहुत मिलावाट आ रहा है, पहले क्या है, मिलाव अधर जन्दर्शन, भाईचारा, सत अहिंसा, जो बाबा जी का मुख्य उद्देश सथा, मुख्य संदेश था, मन्खे मन खिला जान सगा भाई के समान, मानाव मानाव एक समान, इतना अच्छा हमारे बाबा जी ने संदेश जो दिया है, ऐसे विराठ उसके उद्देश औ जब तक हम लोगों ने अपने आम जन्ता तक उसको सार शब्दों में इस परष्ट शब्दों में हम लोग अपने गीत के माध्धम से पीरेव करको उसको नहीं बताएंगे तो कहां सबाज पाएंगे, तभी कि बच्चे लोग गाते बजा तो ठीक है, लेकिन वाद्द्द् उसमें भी कुछ परिवर्टान उसके कर दिया है, और गाने के सैली में भी लोग संगित के तरजमें कही कलाकार को गाते बजाते देखने को मिलता है, और हम चुकि पुरणे विधा से, हम पुरणे परंपरा से हमको भूलना नहीं चाहिए, हम अपने पुरजों के भूल जा रही है, वो संदेश क्या नदारत है या फिर बीट उनने जादा बढ़ा दिया है उसमें? अब भी भी उसको गा प्रस्थूति करते हैं और इसी सहली में, इसी तरज में हमारे स्वर की देवधास मंजारी जी के बहुंसतारी घीत है, दिदीय अमरिता बारली जी के बहुंसतारी उसमें गीत है, जो परंपरा को अभी तक उसमें लोग नुबहारे हैं, तो हम चाहते है कि हमारे यूवा साथी लोग भी अपिन परमपरा को नचोड़े अधिनिक चुले लेकिन कम करें साथ में परमपरा को भी आगे बढ़ै चले अब वह लिजी अभी जैसे हम जानना चाहेंगे कि युवा वर्ग क्या इस पंधिर मत्ट्य से जुड़ रहे हैं इुक होाज जय आप मैंपनीम हैं singular आप मकावज़ के हूँ यह फिर अधर समाज के से जुड़े हैं? जी मैं पन्थी तरें अब मत्वन्टी टैपास के आफ लोग अब भी बिग्नतुक्र छात्रोट हомина। फैन कर रहन था कोई मेर मेरे जीवन कालमे चछत्फ पुरह मेर मेरे जीवन के दिहात में कभी बुद्फ पूरह को रहा हुआ राष्टे अंतर राष्टी में कई बार हम लोग ने अपनी प्रस्थ प्रस्थ प्रसुत किया हैं। लेकिन किसी के भासन में अब तक भूतपूर कलाकार करकर मैं सुनते ना भासन बोलते निदेखा गया हूं ने सुना गया हूं। और ये शायद विरले ही कलाकारों के ही नसीब की बात है, कि ये भूतपूर वाला जो शब्द है, वो कलाकारों के साथ नहीं आता है। कि संधी खुजबु को देश और दुनिया में पहुंचाने का जो प्रयास किया है, ऐसे कलावंद और इसे कलाकार को हमारे सत्त नमन हैं और सत्त विनम्र सत धन्जली हैं, जिन्होंने प्रदेश के नाम को देश दुनिया में पहुंचा कर अच्छत विवारों को बढ़ाया है दूसरा जवाल मेरा ये भी था कि आपने अब तक किन-किन यदि हम विदेश की बात करते हैं, तो कहां-कहां अभी तक आपने प्रस्तिती दिया है। जला गया तो असांग ठांग जला गया, शिक्किम नागलन दर्जिलिंग में भी उधर, एकी जिन्दक के पुरा दावरा किया है, पुर्वांचल शेतर में, गोवाहाटी सेलेगा शिलीगूरी तक में, और इधर अपना सभी प्राया, सभी बड़े महानगर, और सभी अपने दल के साथ को ले करके साथी को ले करके पंधिनित्य प्रस्तुति का जो किया है, और इसके मार्धम से बाबा का संत शिरुमनी परंपुझ गुरु बाबा घासिदास का हम लोगों ने जो संदेश दिया है, उस सच मुच में कई लोगों ने अभी उसके एक संदेश अपने परिवार का उन्हों लोगे अच्छा सब्सकार और परिवार के परन पोशन और शिक्षा के उर्ग असीद हो रहा हैं, तो आपने हमारे देश के जितने भी राजे लगभग आपने सारे राज्यों में जाके प्रस्तुति देने में काफी आपको अच्छा लगा, पाएंगे वो एक लियाद आपके पहले तो हम 2003 में शिलीगुडी वही उत्सव पुर्वांचल में जाब गया थे वरसे 2003 में की जिन का दौरा में तो पहले हम लोग शिलीगुडी में उत्रे इसके बाद गोहाटी में हम लोग पहला कार के बहुत देश भर के वहां कलाकार थे और सारे स्टेट के कलाकार थे वहां और अपने अपने स्टेट का अपने अपने राज्य को नहीं सबरने अपने अपने तरफ से अपने कला की प्रस्तुति की अपने राज्य के अपने दित्य किया उनमें एक से बड़क एक कलाकार थे और चत्रिगर के से हम लोगों ने भी वहाँ जा करके अपने प्रस्तुति दिया और पहले लगभग लगभग वहाँ 22 या तेश्व कलाकार थे पुरे देज भर के तुरिंदा एक एक राजी से एक टीम के अलावा बाहर से प्राम से भी और अलग आया थे वहाँ आया थे कलाकार उसके बीच में उसमें वहाँ क साहब उसके करकमने सुर्भाटन हुआ यादगार पल था और उस जो यादगार पल हम लोगों ने छोटे से खल बनाके उपर पिरामीड वहाँ दिखाया उपर में चार चार दो एक करके हम लोग एक दूसरे को पर चड़को मिनार बनाते नहीं है वाके में बड़ी अच्छ उसके उपर सबसे लास्ट में जो खड़ा हुआ लड़का उन्होंने एक हात में तिरंगा जंडा और एक हात में हलको पकड़ के ऐसे जय जवान जय किसान के जब नारे लगा पूरा लाखों के पब्लिक में तदाल तदात में बैठा था जर्चक उनजायमान पब्लिक के त तालियों की गडगड़ा हाट से गुझ उठा और इतना उसमें प्रश्चाहान मिला उस हाल और जय जवान जय किसान के नारे से मुख्य मंत्री तक भी सराबर हो गया और मन से जय सही हम लोगों ने उतर है कारिकम दे करके तो हम लोग पसीना पसीन थी आदा है कारिकम दे ल चाहरन मनावोना सत्यक हैरे रसतता बतया गुरू होतो चाहरन मनावोना बाबा होतो चाहरन मनावोना प्रसुति गया था साथ आन्तरे का घित था जो वह अगने बिल्कुल और गले ता से अनंदपल था और एक अलकन भूतτα जोस आया कि इतना मुक्षि मंतरी महदाजीन आकर कि बदाई दिया इतना पश्थान किया ति वहां से फिर वरस 2003 से गवाहटे से फिर स्री सिला जो चला लगभग भी सिक्षे अठराव निस साल हो गया फिर लगातार हम लोगों ने पीछे मुण के नहीं देखे हो उसके पहले ही और सारे राज्या के कला कारों ने बहुत सहरा और बहुत सहरानी मिला वहां को ही स्ट प्राइज ही भां अप बहुत भाहती मिदलब शानदार प्रस्थुति रहिए बहुत मुहित और जो अभी आपने जो हमें अभी थोडा गुन- गुना के जो आपने हमें बताया कि उस समय जो आपकी प्रस्तुती थी वो सुनके ही बड़ा आनन सा महसूस हो रहा है और बड़ा एक असीम सी शांती सी महसूस होती है जो बोल जो आपके मुझे जो बोल निकले थे वो एक असीम सुक की या शांती की जो एक अनुभूती है व वहां से आपका सफर शुरुवात हुई थी उसके बाद यह आपका सफर यह लगातार बना रहा रहा है तो आपके दल में जो नर्तक रहे होंगे आपकी मंडली में जो लोग रहे होंगे वह कम रहे होंगे समय के साथ साथ बढ़ते जाते हैं कभी कई कर देशाथ करें अब के प्रस्तुती की तो आप अपनी मंडली के साथ कितनी प्रस्तुती के लिए बाहर जाते हैं अभी तो दो सल से कोरोना कारेकाल में आप सब भिग्य है जानकारी है चुकि वर्स 2020-2021 में जो कोरोना महामारी के कारण हजारों कलाकारों ने दम तोड़ दे और हम सब की विश्ची विदा होकर चले गए ऐसे विशंपरी सित्यों में भी कलाकारों ने अपनी हिम्मत नहीं खोया जिन कलाकार भाईयोंने विशंपरिष्चिति में कुछना महामारी की कारेकाल के समय भी हिम्मत नहीं खोया ओक कलाकार भी भी अपने क़्town को जिवित रखनी के लिए प्रयाश रठ है और सासन से लेफ प्रसासन का रस्ता देख रहा है कि कुर दूस्ट फ्रकारेधक लेकित मिला है साथ कार्षाक है कि देखेड़ यहां है कि फिकमा कुने कालो कि आर्थि किस्तिती देहनी हो गया है, और कई बड़े-बड़े कलाकार प्रोणे कलाकार और जो उवसाध ही कलाकार पोड़ों के द लोग différents विखी कोरोन के काल में समान गया है, तो ऐसे भी संपरिशितियों में थी कलाकार ने कई फिनल जायसे हमारे जलने, दिदी के दलने पर साथा né काम काम किला। जरिये में और पंठी गीत के माध्धम से सोचल मीडिया के माध्धम से बहुत सारे गीत गा करके और जन्ततक उसको पहुचाने में गाओं के सुधूर अंचलो तक पहुचाने में काफी हम लोगों ने उसमें काम किया था वर्षी 2020 में 21 में तो ज्यादा भी जो तिन मैने तक लेकिन वर्ष 2020 से पूरा पूरा कोरोना काल भर हम लोगों ने बहुत प्रस्था मिला और देज भर्ष उसका भी अच्छा मने वाइरल हुआ जो वीडियो जो मतलब हम यह बोल सकते हैं कि कलाकार जो है लोग कला का पर्षम तो लहराते ही है सासात लोगों को जागरूग भी करते हैं अपनी सामजिक जिम्मेदारियों को बहां करते हैं तो वाले जी हम अभी वर्द परिदरश्य की हम बात करते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि जो पंतिन रिध तक हैं वो किस तरह से अभी ट्रेन किये जाए चुकी आपने जब ट्रेनिंग ली थी आप काफी छोटे सकते हैं तो यह जो आपकी जो यह विधा है पंठी मृत्य की क्या यह आप आप आने वाली जो पीडी है क्या यह देख के सेख सकती या फिर कुछ अकादमी के आपने स्थापना की है इसके लिए अकादमी का तो गठन है क्या हम लोग की गाउम है खोला में मेरे पिता स्वर्गिस्ति शमारु राम बारले चाचा सरी सीव प्रशाद बारले और भुरुवाराम भारती स्वनवाराम को ठारी तरजुन महस्वरी हमारे पुरने लगभग 40-50,000 का लाकार है और जब मैं अभी वर्तमान में जब 11 तारिक वहां दिली से पदमिश्की सम्मान लेके लोटा तो मेरे सम्मान में लगभग 14-15 टीम माना एरपोर्ट में वहां राइपूर में मेरे स्वागत सम्मान में लगभग 4-5 साथ जार लोग का लाकार व वहां से जाने के बाद में जब तो लिट नीज निवाश तक के सरामिव दावाद्र फिलाई में मुख्य मंदरिक आअगमन होना थे मेरे सम्मान में रुमान्य वहां दुरुग्राम uh economy मे अगभग मोधार शmen वाज्य साक्थत्यक घ्रे दरा नम्हाय क निजी जो मेरे सम्म वहां जयान किया था उसमें भी लग भग लग भग दो सव पंथी मन लग भग एक किस से बाइस सव पंथी कलाकार एक साथ रित लेक्ट लेक्ट और सियम साब ने बहुत देखे गदगद हो गया प्रसंद हो गया बड़ा ही मदलब आनन्द कशन रहा है तो हम चाहते है कि सारे एक मंच पर आकर के एक शमीत्य स्वित यह चंधी पंथी निता अक्थी है उसे संगाथन को सरकार से हम आहीँ अपिख्चा कि यहां राउदनाच क्रमा है पंथी है और महुंुछ तारी लोकन्रित्य के विदा है उस सत्थान हो और अलाग अलाग के कलाकारों को चाहे राउतनाच हो चाहे पंत्री हो चाहे कर्वा हो सभी लोकृत के कलाकारों को बारी-बारी से आउसर उसमें प्रस्तुति का आउसर मिलता रहे ताकि यह जो हमारी कला है वो जो है निरंतर चलता रहे और जो हमारे जितने भी कलाकार हैं वो इ जैसे कई कलाकारों की इस्तिती को देखते हुए भी यह जो मांग यह अपने सरकार से रखी है नहीं रखे नहीं है लेकिन जाएंगे एक दिन प्रस्ताव लेकर मैं उस दिन भूल गया जब सिहम सहाब बोले तो क्या चाहिए बारलेजी करके कुछ आप तो हमिल गया जिन्हों अट मेरे परेम सेव मेरे बेवार में जो लो मेरे संवान के प्रतिया यहां मेरे संवान के वैपने कला के प्रसूती देने क्यूंत है है। मैं समस्ता हूं कि वो सम्मान का हगदार मैं अकेला नहीं हूं, सारे चत्रीड के वासिय है, चत्रीड के कलाकार है और हमारे परभपुज़ बाबागुरु हासिदास को जिनके उपदेश और संदेश को हम लोगों ने जन जन तक पहुचाने का प्रयास किया है, ऐसे संथ का आ पहाओ दने के लिए में धरम पत्नी स्रीवती महस्वरी बारले कभी उसमें होगदान है बारले जिका, चुकि अगर सुरुवाती दोरे मुझे कलाकारी में जाने से कर रोकता है तो मैं इस मंजीत तक आज नहीं पहुच पाता है, इसलिए हम हूं का माता-पिता कराता है, घ इस लायक तक पहुचा कि मैं राष्ट्रपत्र भावन में लेकरके, जा करके, मैं पद्विशी सम्मान जोसे राष्टी सम्मान है, जो देश का सरोच चावथा सम्मान है, उस सम्मान के लायक हगदार मुझे मिला और उस सम्मान मुझे सम्मानी राष्ट्रपत्र भावन में उसके बाद सभी पदमा एवाडों से जब बारी-बारी सा राष्टपडिमी निमिले चाया नास्ता कि जब बारी आते हैं तो पुना हराष्ट पद्दिय केकर स़फि मिलते हैं उसके बाद प्रदान मंत्री शाहब मिलते हैं, फिर वाइस प्रेसिजेंट जी मिले, फिर हमारे ग्री मंत्री मानने से मिस्टाज भी सब्च बारी बारी से सभी पदमय वाड़ी से वहां मिले, तो हम ये तुरा मने सुख़त अनभाव, मिले जिवन का मने अविश्मरनी चंज प्रदान मंत्री शाहिए, तो क्या कुछ उनने कहा या क्या कुछ आपने बताया, पंधिन अक्ति को लेकर? मुझे आगे बढ़ने का जो आपका शिर्वाद मिला, आज यहां तक मैं पहुंचा हूं सरे, बहुत बहुत धन्यवाद, तो क्या पंधिकीत में क्या आप करते हो? मैं पंधिकीत सरे हमारे संध चत्रिगड़कर पुरादेश का संध शुरुमनी परमपज्य गुरु भाबा घासिदास के उपदेश, संदेश और उसके जिवन दर्शन, उनके जिवन दर्शन जो भाईचारा और जो मन्खे मन्खे एक समान का उन्होंने जो रास्ता बताया उन संदेश को, बाबा जी के बताय हुए मार्ग को हम लोगों ने अपना करके, अपने गीत में पिरो करके उसको जन जन तक पहुचाने का जो प्रयास करते हैं सर, उसमें बाबा जी के बताय हुए मार्ग, सत अहिंसा उसमें निरगुन भजन भी है, शोगुन भी है और काय खंडी भजन को भी हम लोगों ने पंथी गीत नित्य के माध्धम से पिरोते हैं ताकि जन जन तक उसका संदेश जाए बाबाजी का संदेश वहां तक पहुंचे तो वाकी में बहुत अच्छी आपकी वह यात्रा रही और दूसरा हम यह भी जाना चाहेंगे कि सत्नामी समाज में चुकि यह शायद पहले आप अवार्डी हैं पदमिश्री तो वाकी में यह बहुत ही गौरव की बात है और यदि हम पूरे देश में यदि बात करें कि सत्नामी समाज के लगबग 8-10 करोड लोग निवास करते हैं तो उन सब में यह आवार्ड आपको मिलना यह वाकी मे हुमारे प्रदेश के लिए एक बहुत बड़े गौरव की बात है और जहां तक सवाल रहा महिलाओं का क्या महिलाएं भी इससे जुड़ी हुई हैं पंधिनित पूरुसों से कंधा से कंधा मिला कर चलते हैं स्वर्गी हभीप तनिविर जी के चरंदा स्टोर नाटक में दि एक गित में महिला का पंधी निकलते तेती अम्रिता बारली के तौर। आपके जरिये भी योगदान दिया जा रहा है और आपने प्रदेश का नाम गोरानवित किया है एक बार फिर से आपको पदमिष्री के लिए बहुत बहुत शुप काम्ना आएं पूरे दूर दूर्द बहुत बहुत धन्यवाद आपने आके यहां हमें बहुत सी चीजे बताई जो हमारे दर्शक ने भी आज सुनी समझी और जानी नमस्कार आपका बहुत बहुत धन्यवाद